कि सब्सक्राइब करें एंड हम अब करें यूटिब के तेकनिकल वाइड चैनल को और दबा दिए इस अईकन को भी लेडिश टेकनिकल जानकारी शोते कि आप मैं उसके साथ ही जिए आप में कर सकते हूं। अब कले की आपको डिखाता हूं ताकि यह उस चीज enthusiast समझ सकेस्के तो आप क्यक्स्थ सक्षाइब का स рад को चा किसे करें गए तो अभी तक हमारे चनल को सबस्प्स्टैब कर जाए बैल आइकन को प्रिस कर जिए ताकि आने वाली लिटेश्ट में वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सकें तो यह जो आप करेंगे इसके लिए आपको दो सॉफ्ट्रेयर को डाउलोड करना होगा तो चलिए हम जानते हैं कि आप यह कैसे करेंगे हैं कि तो सब चिस पहले आपको अपने स्क्रीन को जूं करने और ये proinator करने के लिए एक software करने के लिलिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ने मिल जाएगा तो आप जोंट इस software को download करने के लिए उस linq पर आ सकते हैं तो यहां आने के बाद आपको I am not a robot पर क्लिक करना है और उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके click here to continue पर क्लिक कर देना है फिर आपको यहां पर इसे बंद कर देना है उपर जो खुलेगा फिर आपको नीचे 8 सेकेंड बाद एक लिंक जेनरेट होगा उस पर आपको यहां पर click कर देना है फिर यहां से आप जुमिब सॉफ्ट्वेर को डाउनलोड कर लीजिए जो की 296 कभी का है यह एक जीफ फोल्डर में डाउनलोड होगा तो इसे हमें यहां से पहले इस्ट्रेक्ट करना होगा तो इस एक्स्ट्रेक्ट करने के लिए राइट क्लिक करके हम एक्स्ट्रेक्ट और पे क्लिक करते हैं और उसके बाद जो इसके अंदर जूम इट का एक सॉफ्ट एप्लिकेशन है उसे हम यहां से कॉपी करके डेक्स्टॉप पे कहीं भी प्रेश्ट कर लेते हैं उसके अदम इसे रन करते हैं और यहां पे आप जो है जूम के लिए अपना सॉट की अपने अनुसार से सेट कर सकते हैं जैसे कि मैंने यहां पे जूम के लिए सेट किया हुआ है देख सकते जूम के लिए कंट्रोल प्लस वन सेट किया हुआ है तो जैसे है मैं keyboard से control plus one place करूंगा मेरे computer का screen उस जगह पर zoom हो जाएगा जहाँ पे की मेरे mouse का point होगा तो मैं आपको दिखाता हूं कि यह काम की से कड़ेगा तो यहाँ पर आपको यहाँ जैसे हैं मैं control के साथ one-press करता हूं मेरे computer का screen उस जगह पे zoom हो जाता है और यहाँ पे मैं control के साथ यहाँ पे rectangular में draw कर सकता हूँ तो आप इस तरह से zoom it software का यूज अपने computer के screen को zoom करने और draw करने के लिए कर सकते हैं इसके बाद जो 9 software है उससे आप अपने computer screen को record करता हैंगे जिसका नाम है approach of screen recorder तो इस software को download करने के लिए link आपको इस वीडियो के description box में मिल जाएगा तो वहाँ से आप यहाँ पे I am not a robot पे क्लिक करना है और फिर click here to continue पे क्लिक करना है फिर आपको यहाँ पे एक link जेन डेट होगा 8 second में उस पे आपको get link पे क्लिक कर देना है फिर यहाँ free download पे click करना है तो app or soft screen recorder यहाँ से आप नीचे आपको यहाँ से ultimate download पे क्लिक करके इस software को download कर देना है तो इस software से आप जो है एक अच्छी quality में अपने screen को record कर पाएंगे तो यहाँ पे आपको computer में जितने screen का उसे select कर सकते हैं area को आप select कर सकते हैं और उसके बाद आप नीचे record पे click करके अपने screen को record कर सकते हैं तो यहाँ पे आपको settings के option में और भी options में मिल जाते हैं जैसे कि आप यहाँ पे अपने video को sort की select कर सकते हैं कि आप अपने video को stop करने के लिए किस सौफ्ट की का यूच करेंगे या पूस्ट यारिसम करने के लिए किस सौट की का यूच करेंगे या आप नीचे आपको जो टूल बार दीख रहा होगा उसे आप हाइट करने के लिए किस की का यूच करेंगे तो इस तरह से आप जोए इस सौफ्ट्वियर का यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों आपने देखा कि कैसे आप अपने इस कंप्यूटर स्क्रीन को रिकॉर्ट करने के साथ साथ जूम कर सकते हैं और उस पर आप ड्रॉब कर सकते हैं ताकि कोई भी अगर आश्य वीडियो को देखे तो वह उसे आचाने से समझ जाए तो अगर आप को यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें दोस्तों के साथ सेयर करें और हमाई चैन फिर पर ने जैने के लिए अमर्चान को सब्सक्राब कर दिजिए और बैल आइकोन को इन प्रेस कर दिजिए तो मित यह वीडियो में लेटेश नहीं जान करें किसा तब तर के ल झाल